ज़्यादा सेक्स करने से क्या होगा, यानी ज़्यादा मात्रा में अगर आप सेक्स करते हैं, ज़्यादा हैंड प्रैक्टिस करते हैं तो क्या होगा। इस वीडियो में बताया जाने वाला है कि आप अगर अपने वीर्य का ज़्यादा क्षरण करते हैं या ज़्यादा मात्रा में संभोग करते हैं तो आपके शरीर के साथ क्या हो सकता है, आपके शरीर के अंदर क्या क्या चेंजेस आएंगे और क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स आएंगी और हम उसको कैसे सही कर सकते हैं फिर से और बिना साइड इफेक्ट के तौर पर। तो इसलिए इस वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो में बताई हुई बातें अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं हूं आयुर्वेदिक DR Mukul sharma और यहाँ मैं स्वास्थ्य से संबंधित हर प्रकार की आपको जानकारियाँ देता रहता हूँ। तो ज़रूरी है हमें पता होना कि अगर अपन रेगुलर बेस पे सेक्स कर रहे हैं, रोज़ सेक्स कर रहे हैं, तो उसके क्या नुकसान हो सकते हैं। हमें बहुत नुकसान हो सकते हैं दोस्तों। देखो, वीर्य बनने में काफ़ी वक्त लगता है। नॉर्मली आपने सोचा कि हमने अभी सेक्स किया और दूध पी लिया, घी डाल लिया और हाथों हाथ अपन उसको एनर्जेटिक बना लेते हैं शरीर को, केला खा लिया, इससे शरीर में इमरजेंसी एनर्जी जरूर आती है कि एकदम अचानक ताकत लाने के लिए ये चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं और यह मैं वीडियो में बताता हूँ, लेकिन हाथों हाथ वीर्य नहीं बनता है। एक बार जो अपने वीर्य क्षरण किया है उसको रिकवर होने में कुछ वक्त लगता है, कुछ समय लगता है। और रेगुलर बेस पे हम दिन में तीन तीन चार चार बार सेक्स कर रहे हैं तो उसके कुछ ना कुछ परिणाम हमें भुगतने पड़ेंगे इन फ्यूचर। और वो क्या है, सबसे पहले उसमें आएगी आपकी सेक्स करने की इच्छा में कमी। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम बनती आ रही है आज के समय, सेक्स करने की इच्छा में कमी। वो कैसे? अगर आपके शरीर में वीर्य ही सही तरीके से निर्माण नहीं होगा, स्पर्म काउंट ही सही से नहीं बनेंगे, एक्टिव नहीं हो पाएंगे, तो आपकी इच्छा शक्ति तो ऑटोमेटिक कम होनी ही है। फिर बात करेंगे स्पर्म काउंट की कमी, नॉर्मल सी बात है, बच्चे पैदा होने में प्रॉब्लम आएगी और साथ में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन, ईडी की भी प्रॉब्लम आपको आनी स्टार्ट हो जाती है। और शीघ्रपतन, ऑब्वियसली बात है, जब शरीर में ताकत ही नहीं होगी तो सेक्स कहाँ से होगा। छोटी छोटी बातों पे चिड़चिड़ापन, आलस्य और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लग जाती हैं। यहाँ तक कि अत्यधिक मात्रा में बाल भी झड़ने लग जाते हैं। तो ये छोटी मोटी प्रॉब्लम्स स्टार्ट होने लग जाती हैं धीरे धीरे करके और वो बड़ी बनती जाती हैं। और इसके पीछे आप लोग क्या करते हैं, फिर सोचते हैं कि ये कुछ डिप्रेशन की वजह से होगा, टेंशन की वजह से होगा। और 90% डिप्रेशन टेंशन आती ही इन्हीं कारणों की वजह से है, ज़्यादा स्पर्म लूज होने से, ज़्यादा वीर्य नाश होने की वजह से, ना कि आपके काम की वजह से, ना और इसी वजह से आप डिप्रेशन में जाते हो, इसी की वजह से आप चिड़चिड़े हो जाते हैं धीरे धीरे करके, और इसी वजह से आज के जो युवा पीढ़ी है ख़राब होती जा रही है और बहुत ज़्यादा मात्रा में बच्चे पैदा ना होने की शिकायत भी इसी वजह से होती जा रही है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम जीवन शैली बदल सकते हैं, सेक्स करना कम कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं दोस्तों? सबसे बड़ी चीज़ है स्पर्म का बचाव। कुछ समय से आपको सेक्स कम बेस पे करना स्टार्ट करना चाहिए, मेरा मानना ये है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं सर हम तो सेक्स करेंगे, ये है कि मात्रा कम कर सकते हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन कर सकते हैं, लेकिन हमें कम से कम महीने में 10-15 दिन सेक्स नहीं किया तो कुछ नहीं मज़ा आएगा।
तो उसके लिए आपको बेस्ट डोजेज लेनी पड़ती हैं, वो भी हमारे घर की चीज़ें ही होंगी, आयुर्वेद की चीज़ें होती हैं। उसके लिए भी मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है। लेकिन एक परफेक्ट, अगर आपने जो खो दिया है अब वो बन ही नहीं रहा है, तो उसके लिए तो एक इलाज की ही ज़रूरत है। आप सोचो कि मैं खा लेता हूँ, दूध पी लेता हूँ, केला खा लेता हूँ, या इलायची ले लेता हूँ, या छुआरे खा लूँगा, या मार्केट से जाके अश्वगंधा पाउडर शतावरी ले आऊँगा, उससे मेरा कुछ बेनिफिट होगा, बिल्कुल होगा, लेकिन जो चीज़ आपको चाहिए वो नहीं मिलेगी आपको। जो आप खो चुके हो वो रिकवर नहीं होगी इन चीज़ों से। ये नुस्खे हैं, ये नुस्खे उन लोगों के काम आते हैं जो परफेक्ट हैं, जो सही चल रहे हैं, अभी सही चल रहे हैं और इन फ्यूचर वो सही रहना चाहते हैं, समझे। इलाज की सख्त ज़रूरत होती है इन पेशेंटों को जिनको बिल्कुल ख़राब हो चुकी हैं उनकी कंडीशन और वो थक चुके हैं इधर उधर से नुस्खे अपनाकर, इधर उधर के मेडिकल शॉप से दवाई ले लेकर और बहुत सारे डॉक्टर से कंसल्ट करके। मुझसे बहुत सारे पेशेंट पूछते भी हैं कि सर हम बहुत सारे डॉक्टर से कंसल्ट लिए, बहुत सारे डॉक्टर से, बड़े से बड़े डॉक्टर से हमने सेक्सुअल प्रॉब्लम के लिए दवाई लिए, लेकिन आपने लिया क्या है आपको ये भी पता है। हम जब भी तक दवाई खाते हैं तब तक रिजल्ट रहता है, उसके बाद वो नहीं रहता है। तो आपने लिया क्या है वो आपको नहीं पता है। क्या आप पता आपको स्टेरॉइड खिलाया गया? आयुर्वेद कभी ऐसा नहीं करता है कि जब तक आप दवाई खा रही हो तब तक रिजल्ट मिलता है, नहीं, आयुर्वेद ऐसा नहीं करता है। इसका मतलब ये है कि आपको स्टेरॉइड खिलाया गया है। सीधा सा सिंपल सी परिभाषा है दोस्तों, 4 मंथ treatment चलता है और ठीक आपको कर दिया जाएगा बिना साइड इफेक्ट के। वक्त लगता है, वक्त आपको भी मिलेगा। इसका अर्थ यही है कि वक्त आप मुझे दोगे दवाई में, टाइमिंग आपकी मैं बढ़ाऊंगा, इरेक्शन आपका मैं बढ़ाऊंगा, स्पर्म काउंट सब कुछ अच्छा हो जाएगा बिना साइड इफेक्ट के। सबसे बड़ी बात होती है कमेंट्स में दिए जाने वाले फर्जी लोगों से बचें। कमेंट्स में बहुत सारे लोग फर्जी होते हैं, 99 क्या 100% लोग फर्जी होते हैं, कभी उनका कोई भरोसा नहीं होता है। आपको स्टेरॉइड खिलाते हैं, आप लेते हैं, इस चक्कर में आधे लोगों का विश्वास तो इस चक्कर में उठ चुका है सेक्सुअल प्रॉब्लम के इलाज के लिए। उनको ये ही नहीं पता है वो दवाई किन व्यक्तियों से ले रहे हैं। तो बच के रहें, सतर्क रहें। अगर आपको मुझसे कंसल्ट चाहिए, आपको मुझसे इलाज चाहिए तो ये व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर है, व्हाट्सअप करिए अपनी प्रॉब्लम डिटेल में। अगर कॉल उठाया जा रहा है तो कॉल कीजिए, सब कुछ हो सकता है आसानी से। आपको पूरी डिटेल दी जाएगी इलाज के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।